Hello everyone, myself doctor Varun Sharma and you are watching Ask Health Guru. Triphala यानी कि हरड़, बहेड़ा और आंवला, इनका जो मिक्सचर होता है इनको त्रिफला कहते हैं। त्रिफला का यूज़ आपने कभी ना कभी अपनी लाइफ में ज़रूर किया होगा और जनरली त्रिफला को रात में लेते हैं सोने से पहले ताकि सुबह पेट साफ हो सके। पर हमारे आचार्यों ने चरक संहिता में कुछ ऐसी विधियों का वर्णन किया है जिनको यूज़ करके अगर हम त्रिफला का सेवन करें तो वह अमृत रूपी हो जाता है और हमारे शरीर से सारी व्याधियों को, सारी बीमारियों को जड़ से बाहर निकाल देता है और हमारी आयु यानी हमारी एज को भी सौ वर्षों से ज़्यादा कर देता है। तो अगर आपको जाननी है ये विधियाँ तो ये वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन भी दबा दें ताकि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। चरक संहिता में वर्णित इन विधियों के द्वारा अगर हम त्रिफला का सेवन करते हैं, त्रिफला का यूज करते हैं, तो यह रसायन का काम करता है। रसायन का मतलब होता है जरा व्याधि नाशनम रसायनम, मतलब जो जरा यानी कि एजिंग प्रोसेस को रोकता है, हमारे शरीर में जो बुढ़ापा आता है उसको ये दूर कर देता है। और व्याधि नाशनम यानी कि जो सारी व्याधियों का नाश करता है, हमारे शरीर में जितनी बीमारियां होती हैं उनको ये जड़ से खत्म कर देता है। तो अगर हम इन विधियों द्वारा यह त्रिफला का सेवन करेंगे तो यह जरा व्याधि नाशनम होगा और रसायन का कार्य करेगा। तो टोटल चरक संहिता में चार विधियों का वर्णन है, जिसमें से मैं दो आज आपके साथ यहाँ पे शेयर करूंगा। तो चलिए फटाफट से पहली विधि की बात कर लेते हैं। जीर्णांते अभ्याम एकम प्राग भुक्ता द्वय विभीतके भुक्तवतो मधुसर्पिभ्याम चत्वारो आम्लकानी च। इस श्लोक का मतलब यह है कि रात का खाना जब आपका पच जाए और सुबह जब आप उठें तो आपका पेट अच्छे से साफ हो जाए, तो आपको लेना है एक हरड़ का फल, या फिर आप ले सकते हैं एक चौथाई चम्मच हरड़ का पाउडर जो कि मार्केट में आपको ईजिली मिल जाएगा। ये आपको लेना है सुबह खाली पेट। और दोपहर के खाने से पहले आपको लेने हैं दो बहेड़े के फल, या फिर बहेड़े का पाउडर आपको मार्केट में इजीली मिल जाएगा, तो आधी चम्मच बहेड़े का पाउडर आप दोपहर के खाने से पहले लें। और रात में चार आंवले के फल या फिर एक चम्मच आंवले का पाउडर आप ले सकते हैं रात में खाने के बाद। इन पाउडर्स को आपको लेना है हनी के साथ। अगर आप इनको शहद के साथ लेंगे तो बहुत अच्छा होगा। तो आचार्य ने जो बोला है चरक संहिता में, तो उनको मधु यानी कि हनी और घृत के साथ लेने के लिए बोला है, तो आप इसको शहद के साथ लीजिए, बहुत फायदा करेगा आपको। तो आइए दूसरी विधि की बात कर लेते हैं जो चरक संहिता में वर्णित है। आपको लेना है दो चम्मच त्रिफला पाउडर, उसमें मिलाना है आपको लगभग दो चम्मच पानी। इसको एक लोहे के बर्तन में, लोहे के पात्र में रात भर के लिए छोड़ दीजिए अच्छे से मिक्स करके। और सुबह आपको इसको अच्छे से फिर से मिक्स कर लेना है, उसमें चार चम्मच शहद मिलाना है और इसमें लगभग बीस से चालीस एम एल आपको पानी मिलाना है।
यह एक शरबत के रूप में बन जाएगा, एक मीठे शरबत के रूप में। इसको आप सुबह खाली पेट सेवन कीजिए। आचार्यों ने बोला है चरक संहिता में कि अगर आप इसका निरंतर लगातार बिना रुके एक साल तक इसका सेवन कर लेंगे किसी भी विधि द्वारा, त्रिफला का सेवन अगर आप एक साल तक कर लेंगे तो यह जरा व्याधि नाशनम हो जाएगा, यानी कि एजिंग प्रोसेस को तो रोक ही देगा, साथ ही साथ आपके शरीर से सारी बीमारियों को बाहर निकाल देगा। तो आप इस विधि द्वारा त्रिफला का सेवन जरूर कीजिए। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए। वीडियो देखने के लिए thank you.